आप देख रहे हैं TNB.
नमस्कार, TNB में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस के नए वेरिएंट के बारे में, जो कि Andhra Pardesh Variant है। आप सोच रहे होंगे कि ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, हम इसके बारे में क्यों बात करें, तो मैं आपको बता दें कि ये वेरिएंट बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। अब इस वेरिएंट के नाम से ही लोगों में दहशत का माहौल है और ये आशंका लगाई जा रही है कि इससे राजनीतिक तूफान भी बहुत जल्द आने वाला है। तो यहाँ पर जो है सिचुएशन इतनी ख़राब है कि अब दिल्ली सरकार ने भी, आपको बता दें कि तेलंगाना से आने वाले लोगों पर, आंध्र प्रदेश से आने वाले लोगों पर जो है अब रोक लगा दी है। तो आइए थोड़ा विस्तार से जानते हैं कि क्या है ये आंध्र प्रदेश का नया कोरोना वायरस का वेरिएंट और लोग इससे इतना क्यों डर रहे हैं। क्या है कोरोना वायरस का Andhra Pardesh Variant? यह शब्द अब हर किसी को डरा रहा है। कहा जा रहा है कि कोरोना वायरस का एक वेरिएंट kurnul में सबसे पहले देखा गया था और विशाखापत्तनम में यह मौजूदा वायरस की तुलना में एक हज़ार गुना तेजी से फैल रहा है। यह वायरस किसी व्यक्ति के शरीर में पनपने लगता है। विज्ञान की भाषा में कहे तो मनुष्य के शरीर में यह वायरस अपने सेल्स की संख्या बढ़ाने लगता है। इस प्रतिक्रिया को हम replication या प्रतिकृति बनाना कहते हैं। फिर यह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने लगता है और इसी तरह से इसका विकास होता है। इस प्रतिक्रिया में ये अपने आप भी बदलने लगता है, जिसे विज्ञान की भाषा में म्यूटेशन कहा जाता है। अलग-अलग हो रहे ये म्यूटेशन दो तीन महीने की अवधि में एक वेरिएंट बन जाता है और जब एक वायरस बीमारी के लक्षण बदल देता है तो इसके फैलने की रफ्तार और शरीर पर बीमारी का असर भी बदल जाता है। निजामाबाद गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की डॉक्टर मदाला किरण कहती है कि सात ऐसे वेरिएंट हैं जिन पर हमें नजर रखनी है। इनमें से एक महाराष्ट्र वेरिएंट है जो अब आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटका में फैल रहा है। आंध्र प्रदेश में बीस फीसदी मामले इस वेरिएंट के हैं। Centre for cellular and molecular biology के पूर्व निर्देशक राकेश मिश्र ने कहा कि मुझे लगता है कि कोरोना के अन्य वेरिएंट शायद खत्म हो जाएंगे और हर कोई अब कोरोना के इसी वेरिएंट से संक्रमित होगा। आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में फैलने वाले कोरोना वेरिएंट को एन चार सौ चालीस के का नाम दिया गया है। एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि जितना खतरनाक इसे बताया जा रहा है, हो सकता है ये उतना खतरनाक ना हो। Andhra Pradesh Covid command control centre के चेयरपर्सन के एस जवाहर रेड्डी ने कहा कि कोरोना वायरस के एन चार सौ चालीस के वेरिएंट को लेकर चिंता करने जैसी कोई बात नहीं है। पिछले साल जून जुलाई में इसकी पहचान की गई थी। यह दिसंबर, जनवरी और फरवरी में फैला और मार्च में खत्म हो गया था। इसके संक्रमण के मामले तीन राज्यों में देखने को मिले थे, लेकिन यह बहुत कम फैला है। इस वायरस को लेकर अलग-अलग एक्सपर्ट्स की अलग-अलग राय है। अब ये तो वक्त के साथ ही पता चलेगा कि यह वेरिएंट सच में इतना खतरनाक है या इसको लेकर उड़ाई जा रही बातें अफवाह है।
तो जैसे कि आपने इस वीडियो के ज़रिए जाना कि क्या है ये आंध्र प्रदेश का कोरोना वायरस का नया वेरिएंट, तो आप समझ सकते हैं कि अभी कोरोना के कितने नए वेरिएंट सामने आ रहे हैं जो कि बेहद ही ख़तरनाक है। तो इस वक्त यही सेफ रहेगा कि आप अपने घर पे रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और अगर बाहर निकलते भी हैं तो कोरोना गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करें, डबल मास्क लगाएं और दो गज की दूरी का मेंटेन करने की कोशिश करें। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। खबरों में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की और ताज़ा अपडेट्स के लिए लॉग इन करें W W W dot TheNationalBulletin dot in.